आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। जो मैं आपको बता रहा हूं वो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। पहली बात तो दो अनाउंसमेंट मैं करने वाला हूं और ये टॉपिक के बारे में ही मैंने बोला था, जो बता रहा हूं ध्यान से सुनिएगा। पहला अनाउंसमेंट ये है कि हमारी वेबसाइट कल से लॉन्च हो जाएगी, कल हम अनाउंस करेंगे उसे, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में क्राइम अफेयर्स का लिंक दिया है, तो आज मैं बहुत ही शानदार कहानी उस पर डालूंगा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो यार Paharhganj, न्यू दिल्ली का दिल, कनॉट प्लेस बगल में है। Paharhganj railway station, new NDLS main जो रेलवे स्टेशन है वो Paharhganj में है। लेकिन दोस्तों वो स्कैम का अड्डा है। अगर आप स्कैम हुए हो, आपके साथ कोई भी स्कैम हुआ है, कमेंट बॉक्स में, तो मेरे साथ एक बार हुआ था, मैं अभी शेयर करता हूं। ये जो स्कैम है दोस्तों ये बहुत डराने वाला है। और दोस्तों ये इसलिए भी डराने वाला है क्योंकि ये सिर्फ Paharhganj की बात नहीं, बट कई जगह ऐसा हो सकता है। होटल ऐसी एक चीज है ना जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है ट्रैवल के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट। जब मैं कहीं पे ट्रैवल करता हूं तो मैं होटल बहुत ही देख के बुक करता हूं, रिव्यूज देखता हूं उसके, ठीक है, उसकी ठीक ठाक रेटिंग होनी चाहिए, ठीक जगह पे होना चाहिए, वो थोड़े से पैसे ज़्यादा ही लग जाएं लेकिन कंफर्ट हो, राइट। लेकिन कई बार क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि अगर आपको तीन चार घंटे के लिए कहीं पे रहना है तो आप इतना देखते नहीं हो, आप बुक कर देते हो कि खाली लगेज की तो बात है। ऐसा मैंने भी कई बार किया है। एक जगह मुझे मीटिंग में जाना था तो बस मैंने लगेज रख के चला गया, कोई बात नहीं। अब Paharhganj में ऐसा ही एक किस्सा सामने आया है। दीपिका नारायण भारद्वाज, जो कि बहुत ही, मतलब उनके पॉडकास्ट देखिए आप, बहुत जबरदस्त लॉयर हैं वो, गजब मेंस राइट के लिए काम करती हैं। तो उन्होंने ट्विटर पे कुछ शेयर किया है। एक आदमी, तभी मैंने कहा ये स्कैम बहुत ज्यादा चल रहा है Paharhganj में, तो Paharhganj स्कैम का अड्डा है, आप समझ सकते हो। तो हुआ क्या कि एक अच्छा खासा लड़का जो कि एक बिजनेस मीटिंग के लिए आया था, ठीक है, Paharhganj में आया वो, रेलवे स्टेशन है वहां पे आया। अब उसको पता था कि यार देखो तीन चार घंटे के लिए मुझे कॉन्फ्रेंस के लिए निकलना है, तो बस तीन चार घंटे के लिए मुझे होटल चाहिए, उसमें रहना भी नहीं, बस लगेज रखने के लिए। तो उसने किसी भी ऐसे होटल में चला गया, वो बहुत सारे होटल है Paharhganj में, और वहां पे उसने क्या किया कि सामान रखवा दिया, बोला कि बस मुझे सामान रखना है, फिर मैं बस आऊंगा, और तो हजार बारह सौ जो भी लिए, उसके बाद वो निकल गया। अब चार घंटे बाद दोपहर में वो वापस आता है अपना सामान लेने। अब जैसे ही वो वापस आया, अच्छे घर का लड़का, आप ये सोचिए कि आप वापस जाने के लिए, घर जाने के लिए आप अपना सामान लेके बस तुरंत चेकआउट करके निकल रहे हो। वैसे भी अगर खराब होटल होता तो सबसे ज्यादा सुकून मिलता है कि भाई जब चेकआउट करते हैं हम। उसने दरवाजा खोला, चाबी रखी, सामान उठाने ही वाला था, एकदम से चार पांच गुंडे आ गए, घुस गए धड़धड़ा के अंदर, उसका कॉलर पकड़ा, चार पांच कंटाप मारे, ठीक है। एक लड़की को लेके आए, दरवाजा बंद किया, भंदी भद्दी गालियां दी, लड़की कपड़े उतार, लड़की ने पूरे कपड़े उतार उतार दिए। अब ये नहीं पता कि लड़के ने कपड़े उतारे नहीं उतारे, बट उसके साथ, उस लड़की के साथ बोला फोटो खिंचवाओ। सात आठ फोटो खींची और उसके बाद बोला कि अब बेटा पंद्रह हजार रुपए दो, अगर नहीं दिए तो तुमको जाने नहीं देंगे और यही फोटो वायरल कर देंगे। लड़का सन्नाटे में कांप रहा था, वो डर गया था। एक सभ्य इंसान, डिसेंसी जिसको बोलते हैं, डर गया वो। उस समय उसने तुरंत पंद्रह हजार रुपए दिए और वहां से निकल गया। उसने कंप्लेन भी लॉन्च नहीं कराई। अब जब दीपिका भारद्वाज ने यह पोस्ट ट्विटर पे डाली तो दिल्ली पुलिस ने फिर कांटेक्ट किया। मुझे लगता है, देखिए कुछ केसेस में यहाँ पे पुलिस भी इन्वॉल्व होती है। जैसे एक दीपिका भारद्वाज ने एक केस बताया था, उसमें अमीर लड़कों को फंसाने की कोशिश थी और इसमें लॉयर्स भी इन्वॉल्व थे कि इंटीमेट करो, मतलब सेक्सुअल रिलेशंस बनाओ, सेक्सुअल रिलेशंस बनाओ और उसके बाद लड़कों को ब्लैकमेल करो, क्योंकि आपको पता है कि अभी इस समय जो रेप लॉज हैं बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट हो गए हैं, ठीक है ना। उसके बाद उन लड़कों को ब्लैकमेल करो। लॉयर्स जो हैं वो भी इसमें शामिल थे, बड़े बड़े लॉयर्स, और खूब करोड़ों रुपए ऐठो। इसका पूरा भंडाफोड़ हुआ। Paharhganj में मेरे साथ भी एक बार स्कैम हुआ था। क्या हुआ था? हालांकि जब दीपिका भारद्वाज ने ये डाला तो एकदम लाइन लग गई इस तरीके की, बहुत सारे लोगों ने अपने स्कैम जो है वो शेयर किए। मेरे साथ क्या स्कैम हुआ था, मैं गया Paharhganj में, ठीक है, ट्रेन मेरी आ, तो उधर साइड आपको पता कश्मीरी गेट है, इधर Paharhganj है। तो अब क्या हुआ कि मैं बाहर निकला, मुझे भूख लग रही थी, तो लखनऊ मेल से मैं गया था, सुबह आई वो, और मुझे कुछ काम था, तो मैंने सोचा चलो स्टेशन पे वेट कर लेता हूँ, फिर स्टेशन का खाना आपको पता है कैसा होता है, तो मैंने कहा कि चलो बाहर जाके खा लेता हूँ। तो मुझे भूख लग रही थी, तो मैं एक होटल में चला गया। अब जब मैं होटल में गया तो वहाँ पे मैंने एक आलू का पराठा लिया और मैंने कहा कि भाई ये मतलब खाली बस आलू का पराठा लिया। अब उसने उसमें से मुझे छोले भी दिए, एक कटोरी से भी कम थे वो, ठीक है। अब वो आलू का पराठा था कितने का, तकरीबन तीस चालीस रुपए का, चालीस पचास रुपए का। और ये ये फूड स्कैम तो बहुत लोगों के साथ होता रहता है, ठीक है। अब जब मेरे पास बिल आया तो ढाई सौ का बिल आया। मैंने कहा भाई मैंने दो पराठे खाए हैं, छोला है इसमें इतना सा, तो कहता नहीं नहीं छोले का अलग है। मैंने कहा छोले का कितना है, इतने छोले का कितना होता है, डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये जो तुमने चार्ज कर, पचास रुपये आलू के पराठे, दो सौ रुपये का छोला हो गया। कहता नहीं भैया इतना ही है। हमने कहा नहीं देंगे जाओ, तो मेरा झगड़ा हो गया उससे। अब आमतौर पे ये नहीं करना चाहिए जो मैंने किया, आप मत करिए, ठीक है।
तो बात ये हुई कि मैंने कहा कि आप करो, मैं तो पुलिस को बुला लूंगा फिर। तो ये बात बात हुई। फिर उसने जब थोड़ा सा मैंने स्ट्रिक्टली जब बोला तो फिर मैंने कहा छोड़ो यार, लीव इट। तो मैंने ढाई सौ तो नहीं दिए, बट तकरीबन अस्सी नब्बे रुपए दे दिए थे मैंने कि लो जितना है, जितना वाजिब बन रहा है वो ले लो तुम। तो अब क्या है कि ये स्कैम चलता है पूरा का पूरा, आप समझ सकते हो, उलझ सकते नहीं आप, क्योंकि इनकी पूरी यूनिटी होती है, फिर आपको बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। Paharhganj बहुत नोटोरियस है, फेमस है इन सारी चीजों के लिए, ठीक है। तो आप उलझ सकते नहीं, क्या करें हम? तो ये इससे बचना है। अब इससे बचने के लिए हमको क्या करना है? सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आप ऐसी जगह जाएं और अगर आपको कुछ ही घंटों का काम हो ना, अगर आप रेलवे स्टेशन, ज्यादातर रेलवे स्टेशन पे ही होता है, ठीक है, एयरपोर्ट वाले तो फिर आपको पता है होटल बुक बढ़िया, तो आप ना होटल में ही रिटायरिंग रूम ले लें। रिटायरिंग रूम पहले से बुक था, नहीं मिल रहा है तो होटल में ही भाई आपका क्लोक रूम होता है सामान रखने का, तो वहां पे अपना सामान रख के चले जाएं, एकदम सेफ रहता है, तीस चालीस रुपए पड़ते हैं, समझ रहे हो। तो कोशिश रेलवे सॉरी होटल रेलवे स्टेशन पे, तो रेलवे स्टेशन को ही यूज करें आप, सबसे सेफ वही रहेगा। ऐसे स्कैम बहुत ज्यादा होते हैं, किसी ब्रांड का नाम नहीं लूंगा, बट एक पर्टिकुलर ब्रांड बड़ा नाम है उनका, यूनिकॉर्न, तो उस पर भी बहुत ज्यादा स्कैम होते हैं कि पैसे तो इतने चार्ज कर लिए और होटल की क्वालिटी एकदम रद्दी, समझ रहे हो, और बड़ा ऐसा लगता है कहां आ गए। Paharhganj में ये बहुत ज्यादा, अब पुलिस को होना चाहिए चाहिए कि तुरंत ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। हालांकि पुलिस कहते हैं हमारे पास कंप्लेंट्स आएंगी तो करेंगे। अब आमतौर पे लोग कंप्लेंट, जैसे मैंने भी पैसे देके मैंने कहा भाई इतना टाइम नहीं है मेरे पास, जितना टाइम मैं यहाँ पे वेस्ट करूंगा इससे अच्छा मैं जहां पे मुझे जाना है वहां निकलूं मैं, क्योंकि वहां मुझे लेट हो रहा था। तो सौ डेढ़ सौ के लिए इतना कोई रोता नहीं कि हटो यार, बट यहां तो पंद्रह हजार रुपए की बात थी। अब वो इतना बच्चा डर गया कि उसने दिए किसी तरीके से कि भाई मुझे छोड़ दो, फोटो तो अभी भी उसी के पास है ना। तो ऐसे में डरना नहीं है पहली बात तो। और इस तरीके के होटल से आपको बचना है हर तरीके। देखिए मैंने क्या बताया कि भले अगर आपको एक दिन रहना है तो अच्छा ही होटल में रुकिए, थोड़े रिव्यूज देख लीजिए, अच्छा एकदम से एट अ स्पॉट कुछ भी डिसाइड मत करिए। तो न्यू फियर अनलॉक्ड हो गया है, आप समझ सकते हो कि आप गए, आपने होटल में पैसे दिए, पैसे भी दे रहे हो, सामान रख के गए, आए, मारा पीटा, पैसे भी लिए, ब्लैकमेल भी किया, तो न्यू फियर अनलॉक्ड। तो इससे बचे, समझ रहे हो। और पुलिस को भी ध्यान देना चाहिए। पुलिस को देखिए, बहुत सारे Paharhganj में से बहुत स्कैम होते हैं, तो पुलिस को यह समझना चाहिए कि अगर ये एरिया है यहां पे स्कैम, पुलिस को सब पता रहता है, एक एक चीज पता रहती है क्या चल रहा है नाक के नीचे उनके। लेकिन अब आप समझ ही सकते हो, क्यों वैल्यू सिस्टम हमारा कलेक्टिवली कोलैप्स होता जा रहा है, समझ रहे हो? ये लोग रुकते नहीं है, ये एकदम इंसानियत को बेच खाए, अपनी आत्मा को बेच खाए, किसी भी हद तक गिरने को तैयार है, किसी भी हद तक पैसे के लिए ही गिरने को तैयार है। तो इसीलिए आज के ज़माने में, कलयुग में अपना ख्याल खुद रखें आप, समझ रहे हो? तो मुझे लगा कि ये बताना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये बड़ा डेंजरस स्कैम है और ऐसे स्कैम बहुत होते हैं लेकिन इसको कोई बात नहीं करता है। तो अगली बार जब भी आप होटल बुक कराएं या थोड़ी देर के लिए भी, तो सोचे थोड़ा सा कि क्या ये सही है, इसकी रिव्यूज रेटिंग सही है, क्या ये लिस्टेड है, ठीक है। और अगर बहुत चार पाँच घंटे का काम है तो स्टेशन को ही यूज कर ले, बेस्ट है, ठीक है। तो स्टेशन में ही वैसे तो रिटायरिंग रूम बुकड रहता है, बट क्लोक रूम हमेशा खाली रहता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.